divya tanwar Haryana के महेंद्रगढ़ की रहने वाली हैं। जवाहर नवोदय विद्यालय से स्कूली शिक्षा और सरकारी पीजी कॉलेज महेंद्रगढ़ से बीएससी में स्नातक किया। इसके बाद सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी में जुट गई और पहले ही प्रयास में यूपीएससी सिविल सर्विस परीक्षा 2021 में 438 रैंक प्राप्त की। इसी के साथ यह IPS अधिकारी बनी और मणिपुर कैडर अलॉट हुआ। इसके बाद भी इन्होंने निरंतर पढ़ाई जारी रखी और यूपीएससी सीएसई 2022 में एक बार फिर सफल होकर 105 रैंक हासिल की है। IPS divya tanwar का जन्म हरियाणा के महेंद्रगढ़ गांव निम्बी में साल 1996 में एक राजपूत परिवार में हुआ। दिव्या बेहद साधारण परिवार और किसान परिवार से ताल्लुक रखती है। उनके पिता का बीमारी के चलते साल 2011 में निधन हो गया। अब परिवार में दिव्या की मां और छोटा भाई और बहन है। पिताजी के इस तरह चले जाने से परिवार का पूरा बोझ मां और दिव्या के कंधों पर आ गया। मां दूसरों के खेतों में काम किया करती थी और घर घर जाकर झाड़ू पोछा लगाया करती थी। मां पर दिव्या की पढ़ाई का अतिरिक्त बोझ न पड़े इसलिए दिव्या भी बच्चों को पढ़ाया करती थी। दिव्या ने अपनी शुरुआती शिक्षा महेंद्रगढ़ के निम्बी जिले के मनु हाई विद्यालय से की पूरी की। पढ़ाई का बोझ मां पर न पड़े इसलिए जवाहर नवोदय विद्यालय का एग्जाम पास कर उसमें एडमिशन लिया और बारहवीं तक की पढ़ाई यहीं से पूरी की। सफलतापूर्वक बारहवीं उत्तीर्ण करने के बाद ग्रेजुएशन करने के लिए गवर्नमेंट पीजी कॉलेज में दाखिला लिया और वहां से बीएससी पीसीएम में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। दिव्या ने बीएससी उत्तीर्ण करने के बाद यूपीएससी सिविल सर्विस परीक्षा की तैयारी में लग गई। दिव्या का ये सफ़र कई चुनौतियों से भरा हुआ रहा है। पैसों के अभाव के चलते कोचिंग का कोई सहारा नहीं लिया। सेल्फ स्टडी के बलबूते पर निर्धारित लक्ष्य प्राप्त किया। शुरुआत के दिनों में चार से पाँच घंटे पढ़ाई की, फिर धीरे धीरे रोजाना दस घंटे पढ़ाई करना शुरू किया। दिव्या जिस कमरे में पढ़ाई करती थी वो सिर्फ एक टेन बाई टेन का एक कमरा था। उसी कमरे में खाना पीना, पढ़ना और सोना होता था। बस यही दिव्या का पूरे साल का शेड्यूल हुआ करता था। दिव्या ने प्रीलिम्स एग्जाम का मटेरियल्स ऑनलाइन माध्यम से प्राप्त कर सेल्फ स्टडी की और टॉपर्स के इंटरव्यू में बताए गए एनसीईआरटी और स्टैंडर्ड बुक को पढ़ा। प्रीलिम्स एग्जाम क्रैक हो जाने के बाद फाइनल एग्जाम के लिए दृष्टि कोचिंग का मेंटोरशिप प्रोग्राम ज्वाइन किया, जिसमें कई टेस्ट सीरीज शामिल थी। इन टेस्ट सीरीज से दिव्या को काफ़ी हेल्प हुई। प्रीलिम्स एग्जाम तक की पढ़ाई अपने घर में रहकर की। उसके बाद दो महीने के लिए दिल्ली चली गई। वहां दृष्टि कोचिंग की लाइब्रेरी ज्वाइन की और मैथ्स और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस की। वैकल्पिक विषय के तौर पर हिंदी साहित्य था। कड़ी मेहनत और शिद्दत के साथ सिर्फ तेईस साल की उम्र में पहले ही प्रयास में यूपीएससी सिविल सर्विस परीक्षा 2021 में 438 रैंक प्राप्त कर दिव्या ने ये साबित कर दिया कि लक्ष्य हासिल करने के लिए संसाधनों की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि सिर्फ जीतोड़ मेहनत और निरंतर प्रयास की आवश्यकता होती है। दिव्या ने इस सफलता का पूरा श्रेय अपनी मां को दिया। उन्होंने कभी दिव्या के ऊपर दबाव नहीं डाला कि घर का काम करे। मां ने मेहनत मजदूरी कर आज अपनी बेटी को इस मुकाम में पहुंचा दिया है। दिव्या की इस उपलब्धि पर उनका पूरा गांव गर्व से मनमोहित हो उठा। दिव्या ने दूसरे प्रयास में एक बार फिर सफलता हासिल की। यूपीएससी सीएसई 2022 में इनको 105 रैंक हासिल हुई है और इसी के साथ इनका सपना जो IAS बनने का था वो भी पूरा हो गया। divya tanwar ने यूपीएससी की प्रीलिम्स एग्जाम में जनरल स्टडीज़ के पेपर एक में इक्यासी दशमलव छः आठ मार्क्स और सीसेट के पेपर में अड़सठ दशमलव नौ दो मार्क्स प्राप्त हुए और मैथ्स एग्जाम में सात सौ इक्यावन मार्क्स और इंटरव्यू में एक सौ उन्यासी मार्क्स प्राप्त हुए। इस हिसाब से दिव्या को यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में 2025 में से कुल नौ सौ तीस चालीस दशमलव चार तीन प्रतिशत नंबर मिले हैं।